बताना यह चाहता हूँ के मुस्तकिल हमारे सूबे के साथ जात्ती हो रही है चाहे वो नया पाकिस्तान का दौर हो हमारे यहां 30 31 नक्षए जो है वो सिन बिल्डिंग कंट्रोल से निकलते हैं पंजाब के अंदर जो 271 निकलते हैं तो मैं यह sin building control authority को जो है मूर्दे इल्दाम नहीं ठहरा रहा क्योंकि उनके ओपर भी कोई लोग बैठे में मैं तो यह कहना चाहता हूँ कि जब sin building control authority बन गया है और हम ही वो लोग हैं कि जो 90% revenue जो है जनेट करते हैं कराची से और 65% revenue जनेट करते हैं पूरे पाकिस्तान के लिए तो अगर पंजाब 271 नक्षे पास कर रहा है तो हम 500 नक्षे क्यों नहीं पास कर सकते हैं तो यह हमारा फेलियर है अब एक bank plaza जो है वो iconic building है आज तक है आज हमारे आईई जो है वो एक building तामिर होने के साथ साथ जो है वो रुकी वी है वो 65 stories building है क्यों नहीं complete ओरी भाई यह तो पाकिस्तानी building है ना यह iconic buildings जितनी बनेंगी तो पाकिस्तानी आएंगे अवर्सिस पाकिस्तानी आएंगे हमारा शेहर क्यों रुकावा है हमको वो वज़ा तलाश करनी है वो ही वज़ा अपने अरबाब एक्तियार को आगे पहुचानी है कि खुदारा शेहर सारे पाकिस्तान के है और जिस शेहर में मैं जो है रहता हूँ उकाम करता हूँ वो तो मिनी पाकिस्तान है तो इसका मतलब पाकिस्तानी ये शहर है तो इसके साथ जो है वो नाइनसाफी नहीं होनी चाहिए इसके यूद के साथ नाइनसाफी नहीं होनी चाहिए इसके अंदर जो चीज़ें हम बिल्ड कर रहे हैं क्पिछले 20 साल से जो है वो पता नहीं किस तरीके से जो है कब कंपलीट होगा तो यह मेरी आपकी सब की जिमेदारी यह इस यूथ को भो प्लेट फार्म मोहिया कर रहां तो आज हमारे साथ बिलक्वारे साथ तो थेया ही नहीं आप 75 का दुबई देखें और 75 का कराची देखें तो आपकी जो है वो आखे दंग रह जाएंगी कि वो सब यहां आकर investment करते थे हमारे डी एचे के अंदर जो है उनके एक एकड़ के दो दो एकड़ के महलात हैं और वो यहीं आके अपनी चुटी हैं और यहीं सब कुछ मनाते थे तो दुबई कहां निकल गया हम कहां रहे गए तो हमको इस चीज़ को सोचना है आज बैटके अगर हमने यूद के लिए प्लेटफार्म हो या नहीं किया तो कल फिर हम हम हो ना हो जो भी होगा वो यहीं कहेगा कि यार हम किदर खड़ें तो प्लीज इस ब्रेंड रेंड को रोकें इस यूद को समालने यहां पर बहुत टैलेंट है हम बहुत कुछ कर सकते हैं और करने का होसला भी रखते हैं